हरचंद से बढ़ चढ़ कर आ रहे बिजली के बिल को लेकर शिवसेना ने निकाली विद्युत विभाग की शव यात्रा। शिवसेना नगर इकाई द्वारा बढ़ चढ़ कर आ रहे बिजली बिलों को लेकर आज गुमरखेड़ी रेलवे स्टेशन से लेकर सेमरी हरचंद बिजली ऑफिस तक विद्युत विभाग के खिलाफ रैली शव यात्रा निकाली गई, जिसमें ग्रामीणों ने विद्युत विभाग के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर बिजली बिल कम करने की मांग की। जब शिव सैनिक रैली लेकर बिजली ऑफिस पहुँचे तो वहाँ ज्ञापन लेने कोई अधिकारी नहीं मिला, जिसके बाद विद्युत विभाग ने कर्मचारी सूरज पटेल को ज्ञापन देकर अधिकारियों तक पहुँचाने को कहा। शिवसेना के जिला उपाध्यक्ष चंद्रकांत गढ़वाल ने बताया कि पहले जिन लोगों के बिल सौ रुपए दो सौ आते थे, उनके बिल इस माह सात सौ से लेकर एक हजार तक आए हैं। विद्युत विभाग द्वारा मनमाने बिल वसूले जा रहे हैं। जमा जमा नहीं करने पर कनेक्शन काटने की धमकी विद्युत विभाग द्वारा दी जाती है। गरीब लाचार लोग इतनी अधिक राशि कहाँ से जमा करेंगे? शिवसेना के कार्यकर्ताओं ने पीपल चौक पहुंचकर विद्युत विभाग का पुतला दहन कर बिजली माफ करने की बात कही है। पुतला जल जाने के बाद बाकायदा उस पर पानी डालकर आग बुझाई गई। गढ़वाल ने कहा, हर समय हम जनता के साथ खड़े हुए हैं, यह तो शुरुआत है। हर समस्या में हम जनता के लिए उनके हक की लड़ाई लड़ते रहेंगे। वहीं विद्युत विभाग द्वारा कहा गया कि जिनके भी बिजली बिल इस बार बढ़ चढ़ कर आए हैं, उनके बिल बिजली ऑफिस लाकर चेक कराएँ, लोड के हिसाब से उनका बिल दिया जाएगा। शिवसेना द्वारा ग्राम जमुनिया से निकाली गई रैली में शिवसेना जिला उपाध्यक्ष चंद्रकांत गढ़वाल, नगर अध्यक्ष रामकिशोर पटेल, नगर उपाध्यक्ष गोपाल मेहरा, नरेश चौधरी सतवासा आदि ग्रामीण एवं शिव सैनिक मौजूद रहे। KhabarBharatvarsh के लिए सेमरी हरचंद से कमल मेहरा की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।